Hello friends, knitting tales पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक रंग की बहुत ही सुंदर बुनाई लेके आई हूँ। तो इसे बनाना अब हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने चौंतीस फंदे डाले हुए हैं और चौंतीस फंदे डालने के बाद दो सिलाई हमने सीधा उल्टा बुन लिया है, एक सिलाई सीधा और एक सिलाई उल्टा। अब सीधी सिलाई में फिर अब बुनाई को बनाना शुरू करते हैं। ये एक फंदा हमने बुन लिया सीधा और दूसरा फंदा अब ये सीधा बनाया और इसमें दो बार लपेटेंगे, एक बार और ये एक बार और, दो बार लपेट के फिर इसे सीधा बुनेंगे। फिर अगली फंदे, फिर इसमें एक बार लपेटा और एक बार और लपेटा, ऐसे दो दो बार लपेटते हुए ये पूरी सिलाई बना लेंगे। पूरी सीधी सिलाई इसी तरह हम बना लेंगे। अब हमने ये पूरी सीधी सिलाई बना लिया। अब उल्टी सिलाई में देखिए ये कैसे बनाते हैं। उल्टी सिलाई में हमने एक फंदा ये उल्टा बुन लिया। अब ये फंदे जो हमने लपेटे हुए हैं ये चार चार फंदों की बुनाई है, ये चार चार के मल्टीपल में ये बुनाई बनती है। अब देखिए इसको ऐसे हमने एक फंदे को खोला, धागा पीछे करेंगे, धागा पीछे किया, एक फंदा उल्टा बुनने के बाद धागा पीछे किया, फिर इसको ये खोलेंगे, दूसरा फंदा खोला और ये तीसरा फंदा, ये चौथा फंदा, चार फंदे खोल लेंगे। और चारों फंदे खोलने के बाद इसके अंदर से ये सिलाई ऐसे ले जाएंगे, ऐसे ये लेफ़्ट सिलाई के ऊपर लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे इसको रख लेंगे और इसके बाद अब इसको ऐसे बुनेंगे। ये चारों फंदों के इधर में यहाँ यहाँ पे ये सिलाई अंदर डालेंगे और फिर इसको सीधा बुनेंगे। ऐसे सीधा बुन लिया, इसको लूप को निकाल लिया। फिर इसके बाद इसके अंदर से बुनेंगे एक बार, एक बार इसके इधर से बुना, अब इसके अंदर से ऐसे इन फंदों के अंदर से ऐसे ये सीधा बुना। फिर अब फिर इधर से जैसे पहले बार बनाया था, फिर यहाँ से एक बार बुना, फिर अब इसके अंदर से ऐसे बुन के ये फंदा फिर उतार लेंगे। ऐसे बना लिया। इसी तरह से फिर आगे के ये चार फंदे, इसको हमने खोल लिया, दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा और ये चौथा फंदा। ये चार फंदे खोलने के बाद इनको इस पे उतार लिया, लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे उतार लिया। इस पे उतारने के बाद फिर अब चारों फंदे के यहाँ से बगल से ऐसे सिलाई अंदर डालेंगे और फिर इसको सीधा बुनेंगे, इसको ये सीधा बुनेंगे। फिर एक बार इसके अंदर से, फिर अब यहाँ से और फिर अब इसके अंदर से ऐसे ऐसे बुन लेंगे, फिर ये गिरा देंगे। फिर ये अब इसको खोलेंगे, ये चारों फंदे, एक फंदा, दो फंदा, तीन फंदा, चार फंदा, ये चारों फंदे खोलेंगे और इसको अब हमने इस पे उतार लिया। उतारने के बाद फिर ये यहाँ से सिलाई चारों फंदों के बगल से सिलाई को ऐसे अंदर डालेंगे और सीधा बुन लेंगे ऐसे। फिर ये हमने इसको सीधा बुन लिया, एक बार ये सीधा बुना, अब दूसरी बार इसके अंदर से, इन फंदों के अंदर से ऐसे, फिर ये हमने सीधा बुन लिया, फिर अब यहाँ से और फिर अब इसके अंदर से ऐसे, ये चार बार बुन लेंगे। इसी तरह से ये पूरी सिलाई बुन लेंगे। ये उल्टी सिलाई हमने पूरी बना लिया। अब सीधी सिलाई में ये देखिए, सीधे में, सीधे साइड में इस तरह से आता है ये। अब फिर हम सीधी सिलाई पूरी सीधी बना लेंगे और एक सिलाई उल्टा बना लेंगे। अब पूरा सीधा सिलाई और उल्टा सिलाई, दो सिलाई ऐसे ही बनाएंगे, सीधा उल्टा। सीधी सिलाई बना के पूरी कंप्लीट कर लिया। अब उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना लेंगे। अब ये एक बुनाई बुना के हमने कंप्लीट कर दिया। बुनाई इस तरह से आती है। अब फिर सीधी सिलाई में फिर पहली रो में जैसे बनाया था उसी तरह से बनाएंगे, इसके ऊपर ही फिर बुनाई बनेगी। अब ये एक फंदा हमने सीधा बना लिया, और अब फिर उसी तरह से इसके ऊपर इन चारों फंदों पे, ये चारों फंदों पे लपेटेंगे उसी तरह ऊन। फिर ऐसे सीधा बनाया और इस पर दो बार ऐसे लपेटा, फिर ये दूसरा फंदा। इसी तरह से ये पूरी सिलाई ऐसे बना लेंगे। सीधी सिलाई हमने बना लिया, उल्टी सिलाई में फिर फंदे को खोलते हैं। फिर एक फंदा हमने कॉर्नर वाला ये पहला उल्टा बना लिया। उल्टा बनाने के बाद फिर ये धागा पीछे करेंगे, धागा को पीछे कर दिया और ये फिर ये चारों फंदे खोलेंगे। एक फंदा, दो फंदा, तीन फंदा, चार फंदा। ये चारों फंदे खोलने के बाद फिर ये लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे इसको चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद फिर यहाँ से चारों फंदे के बगल से यहाँ से सिलाई डालेंगे और फिर इसको सीधा बनाएंगे। ये सीधा बनाएंगे, फिर इन फंदों के अंदर से ऐसे, फिर ये एक सीधा बनाएंगे, फिर इन चारों फंदों के बगल से एक सीधा बनाएंगे और फिर इसके अंदर से, इन फंदों के अंदर से। फिर अब इसको खोलेंगे इन चारों फंदों को, एक, दो, तीन, चार। फिर चारों फंदों को खोलने के बाद इस पर चढ़ा लेंगे और अब इन चारों फंदों के बगल से ऐसे बनाएंगे सीधा। फिर इस इन फंदों के अंदर से सीधा बनाएंगे एक, फिर इन चारों फंदों के बगल से यहाँ से, फिर इन फंदों के अंदर से ऐसे बनाएंगे। इसी तरह पूरी सिलाई बनाएंगे। फ्रेंड्स ये देखिए हमने ये बुनाई बना लिया। ये देखिए बन के कितनी सुंदर लगती है ये। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।